वैदिक ज्योतिष के अनुसार ब्रह्मांड के हर ग्रह का एक संबंधित राशि चक्र चिन्ह होता है और वेदों ने प्रत्येक ग्रह के लिए एक विशिष्ट मंत्र निर्धारित किया है, जो कि चंद्रमा के संकेतों के निवासी के जीवन में सकारात्मक बदलाव ला सकता है। मंत्र मंत्र शक्तिशाली शब्दों की एक श्रृंखला है जो किसी के परिवेश में सकारात्मक ऊर्जा पैदा कर सकते हैं यदि इसे ठीक से पढ़ा जाता है। स्वास्थ्य संबंधी और लाभकारी परिणामों के लिए सबको अपन राशि के अनुसार मंत्र का जाप करना चाहिए। नीचे मून साइन के अनुसार है मंत्रों का उल्लेख किया गया जो लोगों को जीवन में संतुलन लाने में मदद कर सकता है। मेष मेष राशि के जातक बहुत ही डिमांडिंग और जिद्दी नेचर के होते हैं। दिए गए मंत्र का जाप करके मेष राशि के जातक अपने अहंकारी नेचर में सकारात्मक बदलाव ला सकते हैं। और एम क्ली सौ वृषभ वृषभ राशि के जातक क्लास और स्टाइल पसंद करते हैं, जिसके लिए वे बहुत अधिक पैसा खर्च करने के लिए तैयार रहते हैं और अपने जीवन में वित्तीय अस्थिरता को आमंत्रित करते हैं। हालांकि इस मंत्र का जप करके वे अपने अति प्रभावित प्रकृति को कम कर सकते हैं। और ह्रीं क्लीं श्री मिथुन मिथुन राशि के जातक अपने अभिमानी और निरपेक्ष प्रकृति के लिए जाने जाता है। निम्नलिखित मंत्र का जप करके मिथुन राशि के जातक अपने नेचर में करुणा उत्पन्न कर सकता है। ओम श्री एम सौ। कर्क कर्क राशि के जातक बहुत भावुक प्रकृति के होते हैं और इनका मूड जल्दी जल्दी बदलने की संभावना होती है। इस मंत्र को जप करना उनके लिए अच्छा है। ओम एम क्लीं श्री सिंह सिंह राशि के लोग आत्मजनूनी होते हैं और इनका हाई टेम्परेचर वाला स्वभाव होता है। यह मंत्र उनकी इंद्रियों को सुखदायक बनाने में मदद कर सकता है। ओम ह्रीं श्री सौ कन्या कन्या प्रकृति के जातक अलग होते हैं और ये अपने एकांत से प्यार करते हैं। शायद यही कारण है कि उनके ज्यादा दोस्त नहीं होते हैं। हालांकि इस मंत्र को पढ़कर वे ब्रह्मांड में सभी अच्छी चीजों के साथ जुड़ सकते हैं। ओम श्री एम सौ तुला तुला राशि की जातक बहुत ही भ्रमित प्रकार के लोग होते हैं। वे जीवन में एकाग्रता और ध्यान केंद्रित नहीं करते हैं। हालांकि यदि वे इस मंत्र का रोज जप करते हैं तो वे जीवन में फोकस और महत्वाकांक्षा पा सकते हैं। ओम ह्रीं क्लीं श्री वृश्चिक वृश्चिक राशि के जातक बहुत आक्रामक होते हैं। इनका क्रोध पर कोई नियंत्रण नहीं होता है। इस मंत्र का जाप करके अपने जीवन में शांति पैदा कर सकते हैं। ओम एम क्लीं सौ धनु धनु राशि के लोग स्वतंत्रता पसंद करते हैं और किसी भी तरह की प्रतिबद्धताओं से भाग जाते हैं। हालांकि इस मंत्र को जप करने से इस प्रकृति को नियंत्रित किया जा सकता है। ओम ह्रीं क्लीं सौः मकर मकर राशि के लोग बहुत असभ्य होते हैं और उनमें करुणा की कमी होती है। हालांकि वे इस मंत्र का जप करके अपने दृष्टिकोण में दयालुता ला सकते हैं। ओम एम क्लीं ह्रीं श्री सौः कुंभ कुंभ राशि के जातकों में निर्णय लेने की शक्ति की कमी है। अपने सभी फैसले दिल से करते हैं, जिनके लिए उन्हें जीवन में बाद में अफसोस होता है। निर्णय लेने के कौशल में सुधार करने के लिए उन्हें इस मंत्र का जाप करना चाहिए। ओम ह्रीं एम क्लीं श्री मीन मीन राशि के जातक सपने देखने वाले होते हैं और उनके जीवन में हर समस्या के लिए उनके पास केवल एक मार्ग होता है।
वे दुनिया की सारी समस्याओं से अलग रहते हैं। उन्हें इस मंत्र का जाप करना चाहिए। ओम ह्रीं क्लीं स्वाहा।